अस्सलाम वालेकुम जी, hello hi and welcome back to my channel with another video. I hope you all are doing good and enjoying good health. Channel पे नहीं हो तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दें ताकि आने वाली कोई भी वीडियो मिस ना हो सके। आज की वीडियो उन तमाम स्टूडेंट्स के लिए है जो कि Nutritional Assessment करना जानते हैं। तो आज का टॉपिक जो है वो Nutritional Assessment for Children है कि हम लोग कैसे उनका Weight मेजर कर सकते हैं, उनकी हाइट को कैसे मेजर किया जा सकता है, टू ईयर्स से लेस चिल्ड्रन उनका Weight कैसे मेजर करेंगे। तो वीडियो लास्ट तक देखिएगा और उनकी हाइट कैसे मेजर की जा सकती है, कौन से इक्विपमेंट्स यूज़ किए जाते हैं ताकि उनकी एक्यूरेट हाइट को हम लोग मेजर कर सकें। उसके अलावा हेड सर्कमफ्रेंस और मिड आर्म अपर सर्कमफ्रेंस को कैसे मेजर करना है दो साल से कम और दो साल से ज़्यादा बच्चों के लिए। तो वीडियो लास्ट तक देखिएगा, कोई भी पॉइंट मिस मत कीजिएगा।
In today's video we are going to discuss about the Nutritional Assessment. What is Nutritional Assessment? पहले मैंने इस पे वीडियो बनाई हुई है जो कि अडल्ट्स के लिए है, बट आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि Nutritional Assessment हम लोग कैसे करते हैं चिल्ड्रन में, क्योंकि उनमें थोड़ा डिफरेंट होता है। टू ईयर्स से लेस कैसे करेंगे, टू ईयर्स से अबव कैसे करेंगे, उनकी Weight मेजरमेंट और उनकी height measurement. So first of all हम लोग इसकी डेफिनेशन देख लेते हैं कि Nutritional Assessment है क्या। Nutritional Assessment is an interpretation of anthropometric, biochemical, clinical and dietary data to determine whether a person or groups of people are well nourished or malnourished. इसमें हम लोग क्या देखते हैं, चार चीज़ें देखते हैं जिसे ABCD भी कहते हैं, ठीक है, anthropometric, biochemical, clinical and dietary data, ताकि हम लोग ये अंदाज़ा लगा सके जो पर्सन है या फिर ग्रुप ऑफ पीपल हैं वो नरिश्ड हैं या फिर मलनरिश्ड हैं, कि ओवर वेट हैं, ओवर वेट भी मलनरिशमेंट में आ जाता है और अंडर वेट भी मलनरिशमेंट में आ जाता है। तो ये तमाम चीज़ें हम लोग असेस करने के लिए क्या करते हैं, हम लोग ये चार मेथड्स यूज़ करते हैं। Nutritional Assessment can be done using the ABCD methods. So A for anthropometry, B for biochemical or biophysical methods, C for clinical methods and D for dietary methods. So first of all, anthropometric methods कौन से होते हैं? Anthropometric measurements using to assess growth. To assess growth in children, you can use several different measurements including length, height, weight and head circumference. जो length का कॉन्सेप्ट है ये लेस देन टू इयर्स का होता है, क्योंकि हम लोग बच्चा स्टैंड नहीं कर सकता, ठीक है, खड़ा नहीं हो सकता प्रॉपरली, तो उसकी जो है वो हाइट हम लोग मेजर नहीं कर सकते, तो हम उसमें length मेजरमेंट करते हैं। Then length क्या है, length हम लोग किसके साथ करते हैं? Length जो है वो एक वुडन मेजरिंग बोर्ड को हम लोग यूज़ करते हैं, ठीक है, उसे स्लाइडिंग बोर्ड भी कहते हैं। Use to measure the length of the children under two years old to the nearest millimetre, ठीक है। जो दो साल से कम बच्चा होता है उसमें हम लोग उसकी length मेजर करते हैं। उसके लिए हम लोग कौन सा इक्विपमेंट यूज़ करेंगे, हम लोग स्लाइडिंग बोर्ड यूज़ करेंगे।
अब कैसे करेंगे, हम लोगों ने उसकी, उसको लिटा लेना है, ठीक है, प्रॉपरली वो सीधा लेटा हुआ हो और उसके साथ हम लोगों ने उसका जो हेड है वो एक साइड पे होगा बोर्ड की और जो उसके फीट हैं उसको, उसका जो मूवेबल पार्ट होगा बोर्ड का वो उससे हम लोग टच करवाएंगे। देन उसका जो है वो इजीली हम उसकी length मेजर कर सकते हैं। To measure the length of the children under two years you need and one assistant and a sliding board, ठीक है। एक जो है वो उसके हेड को प्रॉपरली उसके साथ अटैच करेगा, सेकंड जो है वो मूवेबल पार्ट जो उस बोर्ड का होता है उसके साथ उसे लेकर आएगा। इस तरह जो है वो length मेजर की जा सकती है किसी बच्चे के जो कि दो साल से छोटा होगा। Then height, this is measured with the child or adult in a standing position, ठीक है। हाइट हम लोग खड़े करके करते हैं मेजर। उसमें क्या करते हैं, जो उसका हेड है, सर है, शोल्डर है, बटक्स हैं और हील्स हैं, वो टच करनी चाहिए वर्टिकल स्टैंड पोजीशन में, वो दीवार के साथ टच होनी चाहिए। और देन हम लोग स्टेडियोमीटर यूज़ करते हैं या फिर कोई पोर्टेबल एंथ्रोपोमीटर जिसे इंची टेप्स हम लोग यूज़ कर सकते हैं। तो हम लोग स्टैंड उसे प्रॉपरली स्टैंड करके फिर उसके साथ जो है वो मेजरमेंट करेंगे। Measurements are recorded to the nearest millimetre. Then ji weight आ जाता है। Weight को हम लोग वेइंग स्लैंग या फिर जिसे स्प्रिंग बैलेंस कहते हैं उसके साथ मेजर कर सकते हैं। Also called the Salter scale is used for measuring the weight of children under two years old, ठीक है। जो दो साल के बच्चे हम खड़े हो नहीं हो सकते तो उनके लिए ना एक साल्टर स्केल होता था, जैसे लटकाने वाला, उसके साथ एक मीटर लगा होता था, तो उसमें बच्चे को किसी, अ, भी पेंटी टाइप की एक उसकी, अ, बच्चे को लटकाने के लिए हम लोग यूज़ करते थे। देन उसके साथ उसे लटका देते हैं, उससे जो है वो उसका Weight मेजर किया जा सकता है। In adults and children over two years a beam balance is use. जो खड़े हो सकते हैं वो तो खड़े होकर इजीली Weight मेजर करवा सकते हैं। जो बच्चा है वो खड़ा नहीं हो सकता तो उसमें मे बी उसका Weight ज़्यादा आ रहा हो या कम आ रहा हो, तो उसके लिए सॉल्टर स्केल यूज़ करते हैं। In both cases a digital electronic scale can be used if you have one available. Then don't forget to readjust the scale to zero before each weighing. हम लोगों ने पहले चेक कर लेना है कि जो हमारा स्केल है वो ज़ीरो है, ताकि हमारी मेजरमेंट जो है वो अच्छी आए, प्रॉपर आए, एक्यूरेट आए। देन आ जाता है head circumference. The head circumference is the measurement of the head along the supra orbital ridge. Forehead, जो फ्रंट वाला फोरहेड होता है उसे हम लोग कहते हैं सुप्रा ऑर्बिटल रिज एंटीरियरली, वहाँ से लेके हम लोगों ने पीछे ऑसिट ऑसिपिटल प्रोमिनेंस, ठीक है, जो प्रोमिनेंट एरिया होगा हमारा पीछे वाला back part of the head के जो प्रोमिनेंट एरिया होगा वहाँ तक हम लोगों ने उसे किसी भी मेजरिंग टेप से अच्छे से नॉन स्ट्रेचेबल हो, ये ना कोई स्ट्रेचेबल हो और वो ज़्यादा आ रही हो या कम आ रही हो, तो वो हम लोगों ने नॉन स्ट्रेचेबल मेजरिंग टेप से हम लोगों ने हेड सर्कमफेरेंस जो है वो मेजर कर लेना है। अब um, क्यों ज़रूरी है? Is useful in assessing chronic nutritional problems in children. कुछ बच्चे होते हैं जिनका मलनरिश होते हैं, मे बी उनका हेड सर्कम, उनका सर बड़ा हो, कुछ लोगों का बहुत छोटा होता है, तो उससे हम लोग मेजर कर सकते हैं कि जो दो साल से कम बच्चे होते हैं उनकी ब्रेन से इतना ग्रो हो रहा है, फास्टर ग्रोथ है या फिर नॉर्मल ग्रोथ है। उसके अलावा but after two years the growth of the brain is more sluggish and S is not useful. Under two year जो है वो हेड सर्कमफेरेंस यूजफुल होता है। Then we will talk about mid upper arm circumference, जिसे मॉक भी कहते हैं। The is the circumference of the upper arm, ठीक है, जो अपर आर्म है हमारा ऊपर शोल्डर की टिप से लेके एल्बो की टिप तक ये हमारा अपर आर्म आता है, जो नीचे वो लोअर आर्म आता है। तो हम लोगों ने ऊपर वाले आर्म के मिड, जो उसका मिड पॉइंट होगा वहाँ से हम लोगों ने मेजरमेंट लेनी है, जो कि शो करेगी, ये गुड स्क्रीनिंग टूल है डिटरमिन करने के लिए the risk of mortality among children. Measuring the MUAC of children, इसमें हमारे पास एक स्पेशल टेप यूज़ होती है, ठीक है, उसके थ्री पार्ट्स होते हैं, एक येलो पार्ट होता है, रेड एंड ग्रीन। जो रेड है वो इंडिकेट करता है सीवियर एक्यूट मेलन्यूट्रिशन, और देन जो येलो पार्ट है वो मॉडरेट एक्यूट मेलन्यूट्रिशन को शो करेगा, and the green indicating normal nutritional status. ये देखें, ऐसी टेप होती है जिसमें अगर रेड में आ जाए तो ये होता है कि बहुत ज़्यादा बच्चा मलनरिश है, अंडर वेट है, Wasting हो रही है। देन अगर ग्रीन है दैट्स नॉर्मल। देन अब वैल्यूज़ क्या हैं जो चिल्ड्रन अंडर फाइव ईयर हैं उसमें 11 टू 11.9 सेंटीमीटर तक मॉडरेट एक्यूट मेलन्यूट्रिशन होती है जिसे मैम कहते हैं। देन लेस देन 11 सेंटीमीटर जो है वो सीवियर एक्यूट मेलन्यूट्रिशन होती है जिसे सैम कहते हैं। An index is a combination of two measurements or one measurements plus the percentage. अब हमारे पास कुछ इंपॉर्टेंट पैरामीटर्स हैं जिनको हम लोग फॉलो करते हैं ये डिटरमिन करने के लिए कि Stunting है, Wasting है, उसकी हाइट अकॉर्डिंग टू Weight है या फिर उसकी जो ए Weight है वो अकॉर्डिंग टू एज है कि नहीं है। इसमें हमारे पास जो फर्स्ट पैरामीटर है Weight for age is an index used in growth monitoring for assessing children who may be underweight. अगर Weight for age मीन्स उसकी एज के अकॉर्डिंग हमारे पास इसके कंप्लीट टेबल्स होते हैं कि कितनी एज में कितना Weight होना चाहिए, ठीक है। अगर वो उसके अकॉर्डिंग नहीं है तो वो बच्चा अंडर Weight है। And height for age means उसकी हाइट अगर 50 सेंटीमीटर होनी चाहिए वन ईयर में तो कितनी होनी चाहिए, 95 होनी चाहिए, 85 सेंटीमीटर होनी चाहिए, अकॉर्डिंग टू एज हम लोग ये चीज़ें डिटरमाइन करते हैं। तो अगर उसकी उसके अकॉर्डिंग नहीं हो रही, उसकी हाइट एज के अकॉर्डिंग नहीं है, देन वो Stunting में चला जाता है।
So stunting and stunting is defined as low height for age of the child compared to the standard child of the same age. Stunted children have decreased mental and physical productivity and capacity. So wasting क्या है? Wasting means weight कम है हाइट के हिसाब से, लंबा हो रहा है बट उसके मसल्स नहीं है, उसकी मसल Wasting हो चुकी है, देन इसे कहते हैं wasting. And it is a standard child of the same height को हम लोग लेके उसके कंपेयर करते हैं, देन तो हमें पता चल जाता है कि इसके वल्नरेबल है, कोई इन्फेक्शन है, मालन्यूट्रिशन है, क्या इशू है, माइट भी प्रोटीन एनर्जी मालन्यूट्रिशन हो, तो ये चीज़ें जो हैं वो इजीली इससे डिटरमिन की जा सकती हैं। देन बी एम आई जो हमारे पास हमारे पास इंपॉर्टेंट टूल है, इसमें क्या है, is a weight of the child, हम लोग केजी में वेट लेते हैं, देन उसकी हाइट को लेते हैं मीटर्स में, देन उसका हम लोग वेट को हाइट इन मीटर्स स्क्वेयर से डिवाइड करते हैं, देन हमारे पास बी एम आई आ जाता है जो लेस देन ट्वेंटी फोर जो है वो नॉर्मल रहता है, देन ट्वेंटी फाइव से एक्सीड कर जाए तो वो ओवर वेट में आ जाता है, देन एटीन से नीचे चला जाए, बिलो चला जाए तो वो अंडर वेट में आ जाता है। सो, ये मेथड्स थे जिनके थ्रू हम लोग एंथ्रोपोमेट्रिक मेथड्स थे जिनके थ्रू हम लोग किसी भी चिल्ड्रन, किसी भी बच्चे की जो है वो मॉनिटरिंग कर सकते हैं, ठीक है, उसकी असेसमेंट कर सकते हैं। So keep tuning, keep watching, see you in the next video with different topic. अल्लाह हाफिज़।